आज की वीडियो में मैं बहुत ही गंभीर मुद्दे के बारे में बात कर रही हूँ, क्योंकि मैं एक भारतीय नागरिक हूँ और भारतीय नागरिक होने के साथ साथ एक लड़की भी हूँ। और जो भी ये मुद्दा चर्चे में है, जो कर्नाटक राज्य से जुड़ा हुआ है, जिसमें भारतीय सांसद प्रज्वल रेवन्ना पर कई महिलाओं के साथ यौन शोषण के आरोप लगाए गए हैं। उनकी लगभग तीन हजार वीडियो ऐसी वायरल हुई है, जिसमें महिलाओं ने आरोप लगाए हैं कि प्रज्वल रेवन्ना उनके साथ ये घिनौना गंदा काम रेप करते थे और उसके बाद उनकी वीडियोस बनाते थे, जिसके बाद वो उन महिलाओं को ब्लैकमेल भी करते थे। ये मुद्दा बहुत ही ज्यादा चर्चा में है। मैं आप सभी से ये सवाल करना चाहती हूँ कि अगर प्रज्वल रेवन्ना की जगह पे अगर कोई अब्दुल होता या कोई हमीद होता या कोई भी मुस्लिम व्यक्ति होता तो क्या होता? तो क्या होता? तो यही होता जो बीजेपी का मुद्दा है, हिंदू और मुसलमान कराने का, हिंदू और मुस्लिम को लड़ाई करवाने का। बीजेपी को ये मुद्दा मिल जाता कि देखो मुस्लिम व्यक्ति इस तरह से घिनौने अपराध करते हैं। मेरी तो अपनी राय यही है, बाकी आपकी अपनी क्या राय है इस पर मैं कुछ नहीं कहना चाहती। मेरी तो अपनी राय यह है कि ये जो मुद्दा है ये हिंदू से जुड़ा हुआ है, प्रज्वल से जुड़ा हुआ है, इसीलिए इस बात पर इतना ज्यादा मीडिया गौर भी नहीं कर रही है, क्योंकि जो मीडिया है वो बिकाऊ है। इसीलिए प्रज्वल रेवन्ना पर जो ये घिनौने अपराध के इल्जाम लगाए गए हैं, जिसके सबूत भी मिले हैं, इसके बावजूद भी इतने दिन हो गए उस पर कोई सख्त से सख्त कार्रवाई नहीं की जा रही है। और हमारे देश सहयोगियों की वजह से प्रज्वल रेवन्ना भारत देश छोड़कर भी चले गए थे। आइए इस मुद्दे को गंभीर रूप से जानते हैं। प्रज्वल रेवन्ना जो कि जनता दल सेक्युलर पार्टी के सांसद हैं, जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की बीजेपी की सहयोगी भी है। अभी हाल ही में वीडियो वायरल हुई थी जिसमें खुद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने प्रज्वल रेवन्ना के चुनाव का प्रचार किया था और उन्होंने वीडियो में ऐसा कहा था कि प्रज्वल रेवन्ना जी को वोट देना मतलब सीधा वोट मोदी को देना है। तो ऐसे रेपिस्ट की चुनाव प्रचार नरेंद्र मोदी जी ने की थी। वो नरेंद्र मोदी जो खुद को जनता का नेता कहते हैं, वो नरेंद्र मोदी जो सेकुलरिज्म की बात करते हैं, वो नरेंद्र मोदी जो समानता की बात करते हैं, उन्होंने ऐसे रेपिस्ट की चुनाव प्रचार किया था। ये मुद्दा जब सामने आया, जब कर्नाटक में हजारों ऐसी वीडियो वायरल हुई जिसमें प्रज्वल रेवन्ना को महिलाओं का यौन शोषण करते हुए दिखाया दिखाया गया था, इसके बाद ये मुद्दा बहुत ही ज्यादा चिंता का विषय बना हुआ है। प्रज्वल रेवन्ना पर जो आरोप लगाए गए हैं वो पिछले साल जून में सबसे पहले रिपोर्ट किए गए थे, जिसमें रेवन्ना ने मीडिया को मॉर्फ्ड वीडियो के रूप में जो रिपोर्टिंग दी गई थी उसे रोकने के लिए अदालत का आदेश उन्हें प्राप्त हुआ था। हालांकि मतदान से ठीक पहले हसन विधानसभा, जिससे वो सांसद हैं, जहां श्री रेवन्ना एक और कार्यकाल के लिए चुनाव लड़ रहे हैं, सार्वजनिक स्थानों पर जैसे कि बस स्टैंड और पार्कों में वो हजारों पेन ड्राइव को बांटा गया था, ये वही पेन ड्राइव है जिसमें तीन हज़ार ऐसी वीडियोस हैं जिसमें रेवन्ना को ये दिखाया गया है कि वो महिलाओं के साथ यौन शोषण कर रहे हैं, उनका रेप कर रहे हैं। वीडियो कथित तौर पर प्रज्वल रेवन्ना को कई महिलाओं का यौन शोषण करते हुए दिखाई गई है, जिसमें से कुछ क्लिप महिलाओं को उन्हें रोकने के लिए गिड़गिड़ाते हुए महिलाएं उनसे माफी मांग रही हैं कि वो ऐसा ना करें। इन परेशान करने वाली रिकॉर्डिंग में कर्नाटक की महिला आयोग ने कार्रवाई की मांग भी की है और एक विशेष जांच दल बनाने की भी मांग की है जो इस मामले की बहुत ही गंभीरतापूर्वक जांच करे। रेवन्ना परिवार के लिए काम करने वाली एक महिला ने पुलिस में शिकायत दर्ज कराई है जिसमें प्रज्वल रेवन्ना और उनके पिता एच डी रेवन्ना पर यौन शोषण के आरोप लगाए गए हैं। उन्होंने प्रज्वल रेवन्ना पर अपनी बेटी का शोषण करने और उनके पिता पर उनका पीछा करने और डराने धमकाने का भी आरोप लगाया है। प्रज्वल रेवन्ना जो देश छोड़कर चले गए हैं, हालांकि कोई भी अपराधी, ये तो अपराधी हैं, वो देश छोड़कर बिना सरकार की मर्जी से नहीं जा सकते। अगर आपको किसी दूसरे देश में जाना है तब भी आपको वहाँ का वीजा लेने के लिए या बहुत सारी जो प्रोसेस होता है उसके लिए सरकार की आपको अनुमति की जरूरत होती है। लेकिन ये प्रज्वल रेवन्ना जो कि सांसद रह चुके हैं और अभी हाल ही में चुनाव में खड़े भी हैं, वो एक अपराधी हैं और वो देश छोड़कर जर्मनी चले गए हैं, जबकि उनके पिता ने इन आरोपों का खंडन किया है क्योंकि वो क्योंकि वो उनके बेटे हैं तो बाप तो अपने बेटे को बचाएगा ही। और उन्होंने कहा है कि वे जांच का सामना करने के लिए तैयार हैं। आरोपों के बाद जनता दल सेक्युलर पार्टी ने प्रज्वल रेवन्ना को निलंबित भी कर दिया है। इन हालातों की वजह से कर्नाटक में राजनीतिक हलचल मची हुई है और ये हलचल केवल कर्नाटक में ही है क्योंकि प्रज्वल रेवन्ना कर्नाटक के ही हैं। और कुछ साल पहले जो निर्भया का केस हुआ था, जिसका जो असली नाम था वो कुछ और था, लेकिन उसको निर्भया के नाम से आ, मीडिया के सामने लाया गया और वो जो लड़की थी एक विशेष जाति से थी, उसके लिए पूरे भारत में धरना प्रदर्शन किए गए, न्याय की मांग की गई और उसके लिए कानून भी बदला गया। एक लड़की जिसके साथ घिनौना अपराध किया जाता है उसके लिए पूरे देश भर में हलचल मच जाती है, लेकिन एक तरफ तीन हजार महिलाओं के साथ, लड़कियों के साथ यौन शोषण होता है जो कि एक व्हाइट कॉलर क्राइम है, उसके द्वारा किया जाता है, उसके लिए पूरे देश भर में चुप्पी छाई हुई है, कोई प्रदर्शन नहीं, सब लोग मूक बनकर बैठे हुए हैं। जहां श्री रेवन्ना को बिना पूछताछ के देश छोड़ने की अनुमति कैसे मिल सकती है, इस बात पर मैं सवाल उठाती हूँ। कैसे रेवन्ना बिना जांच पड़ताल किए भारत देश से चले गए? इन आरोपों ने जनता दल और भाजपा के बीच गठबंधन पर सवाल भी उठाए हैं, जिसमें कुछ लोग प्रज्वल रेवन्ना को चुनाव लड़ने की जो अनुमति दी गई है इस बात पर आलोचना भी कर रहे हैं, क्योंकि उन पर ऐसे गंभीर आरोप हैं। जो व्यक्ति अपने ही घर की महिलाओं के साथ ऐसे घिनौना अपराध कर सकता है और उसमें इतनी हिम्मत भी है कि वो घिनौना अपराध करने के बाद वो वीडियो भी बनाए और वायरल भी हो जाए, क्योंकि उसे पता है कि कहीं ना कहीं उसके पीछे जो बैक है वो मजबूत है और वो बच जाएगा। इन आरोपों के बावजूद भी उसे टिकट दिया जाता है।
ऐसा व्यक्ति जब संसद में पहुंचेगा तो आप लोगों के लिए क्या वो कानून बनाएगा, क्या वो आपकी रखवाली करेगा, ये सवाल भी यहाँ पर उठता है। इन आरोपों की वजह से प्रज्वल रेवन्ना पर जो गंभीर आरोप लगे हुए हैं उसकी वजह से लोगों का ऐसा मानना है कि उनको चुनाव में जो लड़ने की अनुमति दी गई है ये बहुत ही गलत किया गया है। वरिष्ठ पार्टी के नेताओं ने ये वादा किया है कि अगर आरोप साबित होते हैं तो उन पर पूरी सख्त कार्रवाई की जाएगी। इस वीडियो में जो मैंने बात करी है ये बहुत ही गंभीर मुद्दा है। हमारी संवेदनाएं उन सभी पीड़ित महिलाओं के साथ हैं और हम ऐसी आशा और उम्मीद करते हैं कि उन सभी महिलाओं के साथ न्याय होगा। जो प्रज्वल रेवन्ना है वो एक अच्छे पद पर है, व्हाइट कॉलर क्राइम उन्होंने किया है क्योंकि वो राजनीति में है, इस वजह से वो ना बचने पाए। और मैं नरेंद्र मोदी जी से भी इस वीडियो के माध्यम से ये गुजारिश करना चाहूंगी कि वो न्याय करें, वो न्याय करें, क्योंकि वो जो बहनें हैं, जो वो महिलाएं हैं, वो भी भारत देश की नागरिक हैं, भारत देश की बेटियां हैं। आप सभी की इस वीडियो के बारे में क्या राय है वो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं और इस वीडियो को सभी के साथ शेयर करें ताकि उन सभी महिलाओं को न्याय मिल सके और प्रज्वल रेवन्ना के खिलाफ सख्त से सख्त कार्रवाई हो।